Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो बना रहा हूं अगेन एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आप सभी के एग्जाम जो है वो काफी नजदीक आ चुके हैं, तो that's why I have decided to make a video so that it can help in your examination. बहुत सारे लोग को ये कंफ्यूजन होता है और बहुत सारे लोग की ये तकलीफ भी होती है, जो कुछ लोग ने मुझे मैसेज किया यहाँ पे ये वीडियो बनाने के लिए, तो उनका कहना ये था कि सर जब भी हम एग्जाम लिखते हैं तो हमेशा ये होता है कि वो एग्जाम लिखने में लेट हो जाते हैं। लेट हो जाते हैं, इसका मतलब क्या है कि उनका पेपर जो होता है वो कभी भी फिनिश नहीं हो पाता है। फॉर एग्जाम्पल तीन घंटे का पेपर है या फिर आपका दो घंटे का पेपर है, चाहे वो एटी मार्क्स का हो या फिर फोर्टी मार्क्स का, फिफ्टी मार्क्स का पेपर हो, तो उनके पेपर जो है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं हो पाते, कुछ ना क्वेश्चन जो होते हैं वो रह जाते हैं, छूट जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है और उसका क्या सोल्यूशन है, तो ऐसे चीजों को क्लैरिफाई करने के लिए और कुछ आपको टिप्स देने वाला हूं मेरी तरफ से, तो इसके लिए ये वीडियो बना रहा हूं दोस्तों। नमस्कार, जैसे कि आपको पता है मैं, मेरा नाम Rahul Jaiswal है और मैंने इंजीनियरिंग की है, जैसे कि आपको पता है। तो हमने जब इंजीनियरिंग की थी तो सबसे अच्छा time मैनेजमेंट जो लेसन था वो मैंने इंजीनियरिंग के दौरान ही सीखा था। और ये जो इंजीनियरिंग के दौरान मैंने सीखा था ये आप लोग को मैं अभी से बता दे रहा हूं, क्योंकि अगर आप बचपन से ही या फिर आप टेंथ में हो, बिलो टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो या फिर अबाउट टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो, तो अगर आप ये चीज पहले से ही अगर समझ लेते हो ना, तो ग्रेजुएशन लेवल तक जब पहुंचोगे या फिर इंजीनियरिंग तक पहुंचोगे तो आपको time मैनेजमेंट करना बहुत पहले से ही आ जाएगा। ठीक है, तो topic is how to finish your paper in less than ten minutes, यानी कि अगर आपका टेन मिनट्स बचा हुआ है अर्लियर देन टेन मिनट्स, तो कैसे आप कंप्लीट कर सकते हो, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो मेरा टॉपिक है वो है कि अगर आप board examination point of view बात करो जो इस बार का होने वाला है 2021 का, तो बोर्ड एग्जाम में आपको एटलीस्ट टेन मिनट्स पहले पेपर दे दिया जाएगा। और ऐसा मानना यह है कि बाकी के जितने भी पेपर्स अगर होते हैं ऑफलाइन तो उनको भी कहीं ना कहीं पांच मिनट पहले ही आपको पेपर दे दिया जाएगा। और अगर नहीं भी देते हैं तो कोई बात नहीं, आपको जब भी आपके हाथ में क्वेश्चन पेपर मिलेगा सबसे पहले आपको करना है आपके पूरे पेपर को स्कैन। स्कैन का मतलब अब आप बाकी स्कैनर तो लेके नहीं आओगे, आपकी आंखों से ही स्कैन करना है, आपको उसको एनालाइज करना है। जब आप उसको स्कैन करोगे तो आपके दिमाग में एक चीज आ जाएगा कि यार कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चंस हमारे इस क्वेश्चन पेपर में दिए गए हैं। और जैसे ही आपने वो चीज पढ़ लिया, ठीक है, तो आपके दिमाग में एक चीज क्लियर हो जाएगा कि ऐसे ऐसे टाइप के कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं और किस प्रकार मुझे इस क्वेश्चंस के आंसर को लिखने हैं, क्योंकि हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड होता है वो चीज के लिए पहले ही अलर्ट हो जाता है। जब उसने कुछ क्वेश्चन देख लिया तो उसके कहीं ना कहीं आपके पीछे वाले माइंड में एक चीज चलता रहता है कि यार ये क्वेश्चन का आंसर मैं इस प्रकार सॉल्व करूंगा। आप भले ही किसी और क्वेश्चन पे होंगे लेकिन हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो है वो कुछ और सोच रहा होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसीलिए मैंने रख, बोला है ये चीज कि सबसे पहले आपको जब भी क्वेश्चन पेपर मिले, चाहे आप दस मिनट पहले क्वेश्चन पेपर मिल जाए, अगर मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर time पे भी मिलता है तो आपको एटलीस्ट आपका पांच मिनट स्टार्टिंग का दे देना है to the question paper to read and like scan the paper, so that आपको पता चल जाए और एक आपके माइंड में जो होता है ना एक मैप क्रिएट हो जाए, माइंड मैप क्रिएट हो जाए, ये आपको ध्यान में रखना है।
उसके बाद क्या, जैसे ही आप क्वेश्चन पेपर पढ़ लोगे आपको लेना है एक पेंसिल। पेन से लिखना क्वेश्चन पेपर पे अलाउ नहीं होता है, तो आपको एक पेंसिल ले लेना है और जो भी क्वेश्चंस के आपको आंसर 100% आता है, यानी कि आप कॉन्फिडेंट हो कि ये आंसर आप कर पाओगे, तो उसको कर देना है टिक मार्क। जैसे आप टिक मार्क कर लोगे तो आपको आइडिया रहेगा कि यार ये क्वेश्चंस के आंसर मुझे आता है, मैंने टिक किया हुआ है, तो जैसे आप वो क्वेश्चन देखोगे तो फटाफट उसका आंसर जो है लिख पाओगे। ठीक है, इससे होगा क्या, जैसे हमारा टॉपिक का नाम क्या है कि हम जो है कैसे जल्द से जल्द पेपर को कंप्लीट करें, और जैसा हमने टॉपिक बनाया कि एटलीस्ट ये स्ट्रैटेजी अगर आप फॉलो करोगे तो मेरे हिसाब से एटलीस्ट आपका 10 मिनट पेपर पहले ही हो जाएगा, 10 टू 15 मिनट्स पहले पेपर आपका कंप्लीट हो जाएगा। इतना मेरा एक्सपीरियंस है और मुझे लगता है कि आप लोग अगर ये चीज़ फॉलो करोगे तो definitely you can achieve this. तो आप अगर टिक मार्क पहले से करके रखोगे तो आप श्योर रहोगे मुझे ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, ये क्वेश्चन छोड़ देना है ऑप्शन में, ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, इसके आंसर लिखने हैं। तो जब आप लास्ट में जब पहुंचोगे ना तो आपके पास कहीं ना कहीं जो टाइम है वो बच जाएगा। क्यों बच जाएगा? क्योंकि आपने बाकी चीज सोचने में टाइम वेस्ट नहीं किया कि मुझे कौन सा आंसर करना है कौन सा नहीं करना, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है ना कभी कभी, दो क्वेश्चन है और दोनों के आंसर मुझे आते हैं, लेकिन यार पहला वाला मेरे को बहुत अच्छे से आता है, दूसरा वाला बहुत अच्छे से नहीं आता है। तो यार पहले ही आपने सोच लिया था ना पांच मिनट में कि मैं ये क्वेश्चन करूंगा ये नहीं करूंगा, तो आपको सोचने का दोबारा मौका ही नहीं मिला। आप वापस से टाइम वेस्ट नहीं करोगे उसके ऊपर कि यार मुझे ये करना चाहिए कि नहीं, तो इससे आपका टाइम जो है वो रिड्यूस हो जाएगा काफी हद तक। उसके बाद try to write the answer faster. Faster कैसे लिखोगे उसके लिए आपको अभी से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जैसे मैं हमेशा आपको एक बोलता हूं, और मैंने इसके ऊपर हमारा सेकंड चैनल JR Talks के ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। क्या बनाया था मैंने कि आपको अपनी हैंडराइटिंग सुधारनी है और साथ में आपको उसको फास्ट लिखने की हैबिट डालनी है, क्योंकि क्या होगा कि जब आप फास्ट लिखने जाते हो तो आपकी हैंडराइटिंग बहुत खराब निकलती है, तो जिससे आपका इंप्रेशन डाउन हो सकता है। लेकिन आपको ये नहीं करना है, आपको अपनी हैंडराइटिंग इस तरह बना ली कि आपको हैंडराइटिंग भी अच्छी निकले और साथ में आप फास्ट लिख पाओ। जितना अच्छा और जितना फास्ट लिखोगे आपका टाइम ऑटोमेटिकली बच जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कुछ नहीं आता है तो गाना वगैरह मत लिख के आओ, नहीं आता है छोड़ दो। आप गाना भी लिख के आओगे तो वो कोई जो एग्जामिनर होगा या फिर जो पेपर चेक करने वाला है वो बहुत बड़ा बेवकूफ़ नहीं है, वो भी पढ़ा लिखा इंसान है, वो वहां पे पोजीशन पे बैठा है, यानी कि उसको अथॉरिटी दी गई है कि वो क्वेश्चन को रीड करेगा, आंसर को रीड करेगा तभी मार्क्स देगा, बिना पढ़े कोई मार्क्स नहीं देता है। तो आप सोचोगे कि यार मैं मेरे को नहीं आता है तो मैं एक गाना लिख के आ जाऊंगा, मैं एक कोई पिक्चर का डायलॉग लिख के आऊंगा, बहुत लोग करते हैं ऐसा, लेकिन यार मार्क्स नहीं मिलेगा। तो टाइम क्यों वेस्ट करना आपका जो है, ठीक है। तो हमेशा बोलता हूं आपके आंसर्स को ओरिजिनल रखो और साथ ही में आपका जो भी आंसर आपने लिखा है उसको फास्ट लिखने की कोशिश करो और जितना हो सके उतना ही लिखो। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको जोर जबरदस्ती का लिखना है, जितना उसका आंसर है, जो उसका परफेक्ट आंसर है वही लिखना है, आपको बढ़ा चढ़ा के उसका आंसर नहीं लिखना है। Just to increase the size of the page, just to increase the size of the answer आपको नहीं करना है। ऐसा मत सोचना कि डेढ़ पेज आंसर लिखोगे तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अगर आपका आंसर सिर्फ पांच लाइन का है और आपने कट टू कट वो पांच लाइन में आंसर खत्म कर दिया तो आपको जो भी मार्क्स होंगे, फॉर एग्जांपल दो मार्क्स का आंसर है तो दो मार्क्स आपको मिल जाएंगे। वही चीज आपने अगर एक पेज लिखा है उसका आंसर, लेकिन कुछ भी लिखा हुआ है तो आपको आधा मार्क्स भी नहीं मिलेगा और आपने टाइम भी वेस्ट किया। तो ये चीज बिल्कुल नहीं करना है आपके एग्जाम में, चाहे वो बोर्ड हो चाहे आपके कोई भी नॉर्मल एग्जाम हो। तो ये चीज अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको जो लास्ट में जो टाइम है वो मिल जाएगा। उसके बाद जैसे कि मैंने बोला आपको जो भी चीज़ मिलता है उसमें टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है, और जब आप लास्ट में पहुंच जाओगे तो आपके पास अगर 10 से 15 मिनट बच जाएंगे तो उसमें क्या करना है, क्योंकि देखो मैंने तो आपके 10 मिनट बचा लिए यहाँ पे, 10 से 15 मिनट जो है ये सब आप फॉलो करोगे डेफिनेटली तो आपके बच जाएंगे, लेकिन वो 10 से 15 मिनट में करोगे क्या, पेपर जल्दी देके चले जाओगे। बहुत लोग को होती है जल्दी घर पे जाना है, घाई लगी होती है, ठीक है ना, अच्छी बात है घर पे जल्दी पहुंचोगे तो अच्छी बात है, लेकिन क्यों यार वेस्ट कर रहे हो अपना 10 मिनट। वो 10 मिनट अगर आपके पास बच रहे हैं तो आपको मौका दिया गया है दूसरा, खुद ने, आपने खुद ने अपने आप को एक मौका दिया है कि मेरे पास 10 मिनट है, चलो मैं चेक कर लेता हूँ कि मैंने एक पेपर में कुछ गलती तो नहीं कर दी। तो सबसे बड़ा गलती ये होता है कि लोग जो है क्वेश्चन नंबर गलत डाल के आ जाते हैं, जिसकी वजह से उनका पूरा मार्क्स जो है कट जाता है, भले उन्होंने आंसर करेक्ट लिखा है, हो सकता है किसी और क्वेश्चन नंबर डाल के आए, क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर क्वेश्चन नंबर 3 लिख के आ गए, तो आपने आंसर करेक्ट लिखा था लेकिन आपको मार्क्स नहीं मिलते और आप फिर जाके झगड़ते हो। पेपर जब मिलता है, अरे टीचर मैंने तो आंसर करेक्ट लिखा था लेकिन हमें तो, अ, मार्क्स नहीं दिया गया, तो वो बताती है आपने क्वेश्चन नंबर गलत लिखा। तो ये रूल है, ये, अ, जो अथॉरिटी है उन्होंने रूल बना के रखा है कि अगर आप क्वेश्चन पेपर गलत, क्वेश्चन नंबर गलत लिखते हो तो डेफिनेटली आपको मार्क्स नहीं दिया जाएगा, तो ये ध्यान में रखना। क्वेश्चन नंबर की गलती अक्सर बहुत लोग से होती है, मैं भी जब छोटा था तो मेरे से भी गलती होती थी। तो हमारे पास जो लास्ट के 10 मिनट है वो ये चीज़ सुधार सकता है। तो आप एक चेक करो कि आपने क्वेश्चन नंबर सब सही से डाले हैं, क्वेश्चन नंबर 2 क्या 4 क्वेश्चन, सब क्वेश्चन जो होते हैं वो भी सही से डाले हैं कि नहीं, क्वेश्चन नंबर बराबर लिखा है, जो हेडिंग होता है वो सही से लिखा है कि नहीं, वो चेक कर लो। उसके बाद आप ये चेक कर सकते हो कि आपका कुछ क्वेश्चन छूट तो नहीं गया, आपने गलती से ये क्वेश्चन स्किप तो नहीं कर दिया। तो ये सब जब चीज चेक कर लोगे तो आपका वो ते-, 10 मिनट जो होगा यूटिलाइज हो जाएगा, और इन केस अगर आपने कोई गलती की होगी तो वो सुधर जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यही था मेरा जो पॉइंट्स में मुझे बताना था आप लोग को, और यही था मेरा टॉपिक आज का, जो मुझे लगता है कहीं ना कहीं आपके लाइफ में थोड़ा सा तो इंपैक्ट करेगी, बहुत ज्यादा तो नहीं करेगी, लेकिन छोटी छोटी चीजों का भी मैं ख्याल रखता हूँ दोस्तों। सिलेबस तो ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट हो गया है, टेंथ स्टैंडर्ड के थोड़े से बाकी है तो उनके लिए मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आने वाले दिनों में कंप्लीट कर दूँ। ठीक है, 95% तो कंप्लीट हो ही गया है, मैथ्स का तो ऑलमोस्ट 99% कंप्लीट हो गया है, साइंस के कुछ बच गए तो उसको भी कंप्लीट करा दूंगा, और जल्द से जल्द आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सीरीज भी स्टार्ट करने वाला हूं, तो वो भी आपको मिल जाएगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। और बाकी स्टैंडर्ड उनको लिए तो बहुत सारी कंटेंट्स मैं डाल ही रहा हूं, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द लेकर आऊंगा आपके लिए और भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस, और आप बने रहो हमारे साथ। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से share कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.